गूड इवनिंग स्टूडेंट्स आज हम सोल करेंगे दा इंपक्ट ओफ एन्वाइरमेंट ओ टू चिल्डन रीडिंग पैसेज और इसके अंदर हमारे पास 1 to 5 भी फिलिंग दा ब्लैंक्स दिसमें no more than 3 words फिल करने हैं फिलिंग दा ब्लैंक्स दिसमें no more than 3 words करने हैं ठीक है और 9 to 12 हमारे पास yes no not given है तो फर्स्ट क्योशन हमारे पास क्या दे रखा है टाइप ओफ इंपक्ट टू चुल्डन ब्लैंक बैक्ग्राउंड फ्रों पेरेंट्स एंड फैंबली सेकिंड रेंज और रेफरेंस ओफ सिब्लिंग थर्ड दे रखा रेट ओफ इन्फुलेंस तो पहले तो करते हैं क्या आएगा देखो फर्स्ट पैसेज में क्या गीवन है वाट डिटर्माइन हाव एचाल्ड डेवलप क्या डिटर्माइन करता है जब एक चाल्ड डेवलप होता है इन रियालिटी इट वूड बी इंपोसिबल टो काउंट फूर इच एंड एवरी इंफुलेंस यह है रियालिटी में यह है बहुत डिफिकल्ट है इंपोसिबल है क्या पूता अलगाना कि उसके उपर चाइल्ड के उपर किस तीज का प्रभाव पड़ता है कि उसके उपर फ्यूचर में क्या बनेगा ठीक है बट वी कन लुक अट आट और सम उफ प्पेरेंट इंफुल अस अंड़स्टेंडा इंफ्लेंस डैट कॉंट्रीबूटे चाइल की ग्रोथ में किस तीज का इंफ्लेंस होता है पेरेंटिंग का जैनेटिक एक्सपिरेंस फ्रेंड्स फैमिलेशन्शिप और स्कूल उसके बाद गयत दे रखा है तो बैक्ग्राउंड हमें वाबरूस्टे पीज बाद बाद बोलूस्टेंग टनए बाद बीड बाद बीक्ट बीक्राउंड के बाद ऑन इंफन छावन फटेबूबूटे बाद वीज जा फिजान इंफ्लेएंस टे सक्थरेंसमेंस इंफिस बजस्चेट्ट ठndeट प्यूंट उस्चेशनि फिजग referred to as nature versus debate generally the given rate of influence is 40 to 50 percent they refer to all of siblings of a family are the result of nature over genetic background तो यहां पर क्या background क्या आगे क्या दे रखा genetic तो first हमारा feeling the blanks बन जाएगा genetic छीक है B के अंदर 40 to 50 percent के नीचे given है genetic यह हमारा first cancer बन जाएगा ठीक है अब second हमारे पास क्या given था second तो कुछ है नहीं too old shared environment में दे रखा है तो shared environment नहीं इसी से आगे read करते हम तो अभी दे रखा था shared environment में क्या given है it may refer to all of sibling are we result of nature or nurture today most researchers agree that child development involves a complex interaction of both nature and nurture while some aspect of development may strongly influence by biology environmental influence में आलसो प्ले रोल for example दा टाइमिंग ओफ वेन अन्ड़ ओनेस्ट ओफ प्यूब्रिटी ओकर सिल लार्ज रिजल्ट ओफ हैरिटी बट एंवायर्मेंट फेक्टर सच अज न्यूट्रिशन के आलसो एं इफेक्ट इसमें टोटल में हमारे पस क्या दे रखा है कि सिब्लिंग एक ही फैमिली में जो सिब्लिंग होस्ते हैं भाई बहन होते हैं सारे उनके उपर जैनेटिक और नीचर दोनों का इफेक्ट होता है ठीक है जैसे जैसे उग्रो करते हैं टोटल इंफ्लेंस एनवायर्मेंट का भी और फैमिली का भी सब कुछ दे रहा है जैनेटिक इनहरिटेंस से भी उसके आगी देखते हैं सी पैसिज में क्या गिवन है इन्पड़ झाँ कि यह खुषा लग्ग जालियार्मेंट वर टो टुटलर टोन शेज जब एर रावाज चो कि इन्वाज दो टुटलर रच्पू इन्हाज को अरहे जाठाटियंग विचू लगे लग शेखते हैं में इन्वाज़ जाज़ ऑप्ड़माट लुटलामेंट at certain period of time. It is persistent and lifelong. Deep access में देखुआ। The shared environment or common environment refer to environmental influence that has effect of making sibling more similar to one another. ये क्या अमना आता effect siblings को एक जैसा. Shared environment influence can include shared family experience, shared peer group, sharing same school and community. In general, there has been strong evidence from shared environment effect on many behavior, particularly those measured in adults. Possible reasons are discussed. Shared environment effect evident in children and adolescent. Children, बच्चे, अडोल्स, थोड़े उर से बड़े हुए। Teenagers, ठीक है? In the 13 to 18 group में आते हैं. But, these effects generally decrease across life span. New development of genetic behavior made it possible to species shared environment. Importance to taste of family and non-financial shared environment influence. It may also refers to all of sibling of a family, but the rate influences less than 10%. ठीक है, तो यहाँ पर क्या आएगा? Shared environment किसके लिए होता है? B के अंदर देखो. Second में क्या होगा? Include to. Shared environment कहाँ? किसके लिए होता है? To all of sibling. सभी sibling के लिए. Less than ratio के अदर किती 10%. Second में तो हमारे पास क्या आजाएगा? All of sibling and और यहाँ आजाएगा. Ratio क्या आजाएगा? इसकी 10%. ठीक है? 10% All of sibling तो Shared environment का. यह तो बन जाएगा मेरा second का answer. तो 10% बन जाएगा third का answer. Okay? अब fourth देखते हैं. Fourth में क्या given है? Fourth में हमारे पास है blank to part of sibling और ratio देखते हैं. यह 50% है तो उससे पहले तो 40 given है. कौन सा एनवार्मन? Shared तो उप्रा गया तो दूसरा environment कौन सा हो सबता? Non-shared. तो हम E passes पढ़ते हैं. D तो हमने पढ़ लिया. ठीक है? E में क्या given है? The importance of non-shared environment lay hidden within quantitative genetic studies since they begin nearly a century ago. qualitative genetic methods such as twin adoption method were designed to tease apart nature and nurture in order to explain family resemblance. For nearly all complex phenotype, it has immersed the answer to question of the origin of the family resemblance in nature. Things run in family primarily from genetic reason. इसमें क्या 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 रखा है? कि उन्होंने twin study core adoption method को read किया. जो भी यही दिखाता है कि nature को nurture का effect होता है. फैमिली की मतलब जो फैमिली से resemble करते हैं, मैच करते हैं. और सारी सारी complex phenotype को study किया तो उन्होंने क्या क्या देखा? इस भी आंसर की जवाब, जो ओरीजन से starting से दिये कि फैमिली रिजेंब्रेंट्स इस नेचर. फैमिली से मैच करना तो एक नेचर है और थिंख रन इन फैमिली प्रामिली और जो भी चलती हैं. जो भी हम बड़े होते होते हैं. जिनको कर पाता है उनको ठीक है उसको हम जैनेटी का नाम जेते हैं और जो रिमेंस रहते हैं उनको क्या बोलते हैं कि यह एनवार्मेंटल इंफुलेंस की वज़े से हैं. नोन शेयर्ड एनवार्मेंट रेफर्स टू पॉल्ट ओफ सिबलिंग और फैमिली रेट क्या रखा 40 तू 50 परसेंट तो हमारा यहां पे लास्ट लाइन में आ गया. यहां पे क्या हैगा नोन शेयर्ड एनवार्मेंट और रेशो क्या बन जाएगा यह पार्ट ओ सिबलिंग है और रेशो तो क्या होगी 40 तू 50 परसेंट तो हमारा नोन शेयर्ड है और यह 40 तू 50 परसेंट है. यह हमारा बन जाएगा 4th का अंसर, यह तो बन जाएगा 4th का और यह बन जाएगा 5th का ठीक है 40 परसेंट तो 5th का और नोन शेयर्ड हमारा बन जाएगा 4th का अब हम रीड करते हैं नेक्स्ट क्विशन यह तो हमारे हुए 1st वाले, उसके बाद क्या दे रखा है 6th के लिए be blank by a peer pressure and it also indicate that the blank of knowledge that children learn from other culture is increasing the study has found that quantities of competing blank between when parents are children and even parents themselves so it's clear I'm read cut it over take a home Lila how many passes by a F made it to me starting me to do that I have non-shared families का यह last में last की three lines में देखो क्या दे रखा है last fourth line से research in recent year suggested that the impact of parents will be easy to be interrupted by the influence of to be be दे रखा था ना पहले to be frequently be blank blank by peer pressure और यहां पे क्या दे रखा है be interrupted by the influence of children of same age group same age group के लिए peer group लिख रखा है और यहां पे influence क्या जाएगा interrupted तो हमारा sixth cancer क्या होगा interrupted that also show that blank of knowledge that children get other culture is increasing kisses की knowledge variation of knowledge तो seventh में क्या आ जाएगा variation of knowledge यह increase कर रहे है और a number of blank between whatever father and mother of parents and children are conflicting a number of of के बाद क्या दे रखा है interest तो eighth का क्या बन जाएगा interest number of interest father and mother के बीच में इसके फिवर बिजाते है चीक है तो हमारे यहां पर क्या बन जाएगे इंट्रप्टेड तो भी इंट्रप्टेड तेकि यह तो है हमारा sixth cancer और variation इंट्रप्टेड के नीचे ही variation है यह बन जाएगा मेरा seventh cancer और interest यह है एट का ठीक है interest जरूँरस्ट ते वर उपर interest खोटेड वेलिगेशन और अन्टप्टएड यह सारे का यह का यह वह दे रखहे हैं तो यह में इक त्टेकर देटाई तन्सिक्स देख लेना आप शिक्स्त में हमारे पास आएगा इंट्रप्टेट सेवंथ में विरेशन और एर्थ में इंट्रस्ट है अब उससे आगे चलते हैं आगे हैं हमारे पास फिलिंग दा ब्लैंक ओ न सोरी त्री फाल्स नोट गें नाइन्ट ट्वाल क्या है ब्लैंक दा मोर चिल्डरन देर अरिन फैंबली दा मोर इंपक्ट ओफ एनवार्मेट इस हमने जितना भी रिड़ किया वी तक ऐसी कोई स्ट्रेटमेंट गिवन ही नहीं है कि मोर चुल्डरन होंगे तो more impact होगा environment का environment का तो equal effect होता है तो ऐसी statement given ही नहीं है तो हमारे पास इसका answer बन जाएगा 9th का not given 10th क्या है method based on twin study still meet unexpected difference that cannot be ascribed by purely genetic explanation ये हमने पढ़ा ता उपर twin study का किस passage के अंदर रेड किया था twin study से related हमने ये passage में किया था कि वहां पर दे रखा है कि complex phenotype है जो पूरी की पूरी study को explain नहीं करता और जितनी को explain करता हूँ उसको हम genetic influence का नाम देते और जो नहीं कर पातों से environmental influence का नाम कहते हैं तो ये statement हमारे पास क्या हो जाएगी true ठीक है तो ये 10th क्या बन जाएगा true 11th क्या है children prefer to speak language from the children of same age group to language spoken by their parents children prefer to speak the language children किसको preference देते हैं इस language क्यों जो same age के group के बत्चों से सीलते हैं spoken by their parents उनकी parents द्वारा पोली जाती है ऐसा अब तक हमने कोई passage में read नहीं किया है के बल हमारा एक passage रहता है जी उसको भी read कर लेते हैं उसमें क्या given है because sibling living in the same home share same but not all potential genetic and environment factor influence their behavior परन्तू क्या दे रखा है environment उनके behavior पर कुछी जिसका कोई परभाव नहीं पड़ता teasing apart the potential influence of genetic and non-genetic factor differentiate sibling it is very difficult genetic and non-genetic factors का influence पर differentiate करना बहुत difficult है Weldner and Tukmir in 2000 noted that non-shared environment influence which include all of random major error may not be systematic or systematic नहीं था but instead may operate id id o psych critically and in ways that cannot be as a certain यह वो certain भी नहीं था thus question is whether or not QAC experimental behavior genetic design can be used actually identify systematic non-shared environmental mechanism cross-sectionally and longitudinally this input of crumpt study तो यहाँ पर भी हमारे पास वो statement तो नहीं गिवन last passage में भी तो हमारा 11th का भी क्या बन जाएगा 11th की statement भी given नहीं है तो यह भी हमारा क्या बनेगा लेखा क्यों नहीं जा रहा यह भी क्या बन जाएगा not given अब आता 12th the study of non-shared environment influence can be generally agreed the idea among the researchers in the field study of non-shared अभी हमने 12th उसमें F में देखा है न की यह कहरा agree कर रहे हैं और वहाँ पर तो ऐसा कुछी दे ही नहीं रखा कि agree कर रहे हैं नहीं कर रहे random error may not be systematic but instead they operate in ways cannot be ascertain certain ही नहीं कि agree है या disagree है तो यह हमारा agree का question क्या बन जाएगा false ठीक है last यह क्या बनेगा false क्योंकि वो agree है ही नहीं यह statement given यह contradict कर रहे है जी passage में दे रखा है जो भी हमने read किया था अब last question क्या है हमारे पास 13 according to this passage which comment is true about the current study of non-shared environment influenced to children a little biased in nature no c very systematic यह भी नहीं दे रखा systematic तो है ही नहीं वापे दे रखा unsystematic दे रखा था न can be workable यह भी given नहीं है क्यों काम करता है तो हमारा b option not sufficiently proved अभी तक sufficiently proved नहीं होगा तो इसका option क्या बन जाएगा b जो हम भी हमने read किया था ठीक है तो हमारे यह था हमारा reading passes जो हमने soul किया है आप इसको read करके अच्छे चैस देख लेना एक बार और इसका pdf लाए चाहिए तो आप google पर टाइप कर लेना है topic का नम और वहीं से आप pdf इसका save कर सकते हैं thanks for watching my video have a nice day good night